सब्सक्राइब करें GST platform YouTube चैनल को और बेल आइकन प्रेस कर लें जीएसटी और इनकम टैक्स की वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
Good morning friends, GST platform के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। जी हाँ फ्रेंड्स, जीएसटी के अंदर जो CIRCULAR NO 183 इशू किया गया था उसमें GSTR3B और GSTR2A के अंदर जो मिसमैचेस थे उसको लेकर के एक सिंप्लीफाइड वेरिफिकेशन प्रोसेस बताया गया है। जुड़े रहिएगा इस वीडियो के एंड तक ताकि आपको भी ये समझ आ जाए कि अगर आपने 17-18 की टैक्स पीरियड में 3B के अंदर और 2A के अंदर जो आईटीसी mismatch का नोटिस का सामना किया है तो वहां पर ये जो CIRCULAR आया है ये एक पॉइंट कहता है, पॉइंट नंबर 4.2, जो काफी इंपॉर्टेंट है सब लोगों को समझने के लिए, क्योंकि यहाँ पर इस पर्टिकुलर पॉइंट में एप्लीकेबिलिटी जो है वो बताई गई है कि 17-18 से रिलेटेड अगर आपका कोई नोटिस है तो वहां पर ये सिचुएशन में आपका ये CIRCULAR काम नहीं आएगा। It may be noted that for the period 17-18, ये स्पेसिफिकली फॉर 17-18 ये पॉइंट लागू होगा, 18-19 के लिए ये पॉइंट जो है वो लागू नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर सेक्शन 16 सब सेक्शन 4 का जो डेट एक्सटेंशन दिया गया था up till due date of March 29 return, 2019 की रिटर्न तक आप अपने 16-4 की कंडीशंस के अकॉर्डिंगली आईटीसी क्लेम कर सकते थे, उसको ध्यान में रखते हुए किया गया है। तो यहां बताया गया है, it may be noted that for the period 17-18 as per the proviso to section 16 subsection 4, 16-4 के अंदर जो प्रोविजो दिया गया है उस प्रोविजो के अंदर जो बातें बताई गई थी, उस प्रोविजो में क्या बात बताई गई थी, उस प्रोविजो में यह बताया गया था कि 17-18 का जो भी आपका इनपुट टैक्स क्रेडिट था वो आपको 30 सितंबर 2018 यानी कि सितंबर 18 की जो रिटर्न आपने फाइल करी ड्यू डेट के बाद, यानी कि 20 अक्टूबर 2018 के बाद उसमें क्लेम नहीं कर सकते थे। लेकिन फॉर द फर्स्ट ईयर, क्योंकि 17-18 पहला ईयर था, तो यहां पर जो ये 20 अक्टूबर की डेट थी उसमें कुछ रिलैक्सेशन दिया था गवर्नमेंट में, और गवर्नमेंट ने ये बोला था कि मार्च 19 की जो आप GSTR3B की रिटर्न फाइल करेंगे और वो ड्यू डेट से पहले अगर आप कर देते हैं तो 17-18 का इनपुट टैक्स क्रेडिट आपको बेसिकली अप्रैल 19 तक क्लेम करने के लिए अलाउ किया था गवर्नमेंट ने। तो अब यहां पर वो चीज बताई जा रही है कि अप्रैल 19 में जो आपको अलाउंस दिया गया था अप्रैल 19 तक, उसमें एक कंडीशन ये थी कि आपके सप्लायर ने उस पर्टिकुलर इनवॉइस को मार्च 19 की GSTR 1 की जो ड्यू डेट थी उस ड्यू डेट से पहले उसको अपलोड कर दिया था। अगर उसने अपलोड नहीं किया था, फाइल नहीं किया था अपनी GSTR 1 में, तो आपको 16/4 का जो वो एक्सटेंडेड पीरियड का बेनिफिट था वो नहीं मिल सकता था। अब यहां पर इस चीज को फिर से इंफेसिस दिया गया है, ये जो रिलैक्सेशन है ये एप्लीकेबल नहीं होगी, शैल not be applicable. और ये जो CIRCULAR आया है along with all the notifications आपको हमारे जनवरी महीने की टैक्स मैगजीन में देखने को मिलने वाला है। अगर आप लोगों ने अभी तक टैक्स मैगजीन का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो दिए गए नंबर्स पे कॉल करके, व्हाट्सएप करके आप टैक्स मैगजीन का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं monthly GST and income tax related updates के लिए। अब यहां ये जो रिलैक्सेशन है shall not be applicable to the claim of ITC made in form GSTR 3B filed after the due date of furnishing return for the month of September 18 till the due date of furnishing return for March 19. ये basically removal of difficulties order के साथ लाया गया था, बाद में इसे प्रोविजन के अंदर इंसर्ट किया गया था कि आपको ये रिलैक्सेशन एप्लीकेबल नहीं होगा, CIRCULAR एप्लीकेबल नहीं होगा ऐसे क्लेम ऑफ आईटीसी के लिए जो कि किया गया है सितंबर 18 की जो ड्यू डेट थी उसके बाद, लेकिन आपने मार्च 19 की ड्यू डेट से पहले फाइल कर दिया, लेकिन आपके सप्लायर ने, if supplier had not furnished the details of said supply in GSTR 1 till the due date of furnishing of GSTR 1 for March 19। कहने का मतलब है आपने 3B के अंदर अपना आईटीसी क्लेम कर लिया लेट सपोज जनवरी 19 के अंदर, और वो इनवॉइस आपके सप्लायर ने अपनी GSTR 1 में मार्च 19 की ड्यू डेट के बाद फाइल करा है। ये जो आईटीसी आपने जनवरी 19 में क्लेम किया है, इस MISMATCH के लिए आप इस CIRCULAR का बेनिफिट जो है वो नहीं ले पाएंगे कि आपने सीए सर्टिफिकेट दे दिया, आपने बाकी कंडीशंस जो फुलफिल कर दिए, वो सारी चीजें यहां पर एप्लीकेबल नहीं होंगी। वो आईटीसी के लिए आपको ये CIRCULAR किसी भी हालत में कोई बेनिफिट जो है वो नहीं पहुंचा पाएगा। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है कि 16/4 का जो एक्सटेंडेड पीरियड दिया गया था 17-18 के लिए, वहां पर नॉन एप्लीकेबल केसेस में ये भी एक केस डाल दिया गया है जहां पर आपके सप्लायर की GSTR 1 मार्च 19 की ड्यू डेट से पहले यानी कि 11 अप्रैल 2019 से पहले जानी चाहिए। तो जब आप अपनी GSTR2A अब चेक करेंगे तो वहां पर फाइलिंग डेट of GSTR one by your supplier जो है वो भी आपको चेक करना पड़ेगा और वो डेट से ही डिटरमाइन होगा कि आपको इस CIRCULAR का बेनिफिट जो है उस इनवॉइसेस के रिस्पेक्ट में दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा। चलिए इस वीडियो को यही एंड करते हैं। आशा करते हैं आपको ये पॉइंट नंबर 4.2 जहां पर इस CIRCULAR का बेनिफिट जो है आपको नहीं मिलेगा, किस सिचुएशन में नहीं मिलेगा, ये सारी चीजें अच्छे से समझ में आ गई होंगी। अगर आपने हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम ट्यून इन किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए नीचे दिया गया रेड कलर का सब्सक्राइब बटन प्रेस कर लीजिए, साथ में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिएगा ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक रेगुलरली पहुंचती रहें। Thank you and have a nice day.
Subscribe करें GST platform YouTube चैनल को और बेल आइकन प्रेस कर लें जीएसटी और इनकम टैक्स की वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।